दोस्तों नमस्कार, Acchi Sehat चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि मकर संक्रांति बहुत ही शुभ दिन होता है। दोस्तों अगर इस दिन अगर यह आप पांच कार्य करते हैं तो आपके लिए काफ़ी शुभ होगा। आप दोस्तों काफ़ी सफलता हासिल कर सकते हैं, आप लोगों का मदद कर सकते हैं, आप अपनी दोस्तों कार्य में काफ़ी सफलता पा सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि मकर संक्रांति का दिन अति शुभ होता है। भीष्म पितामह जिसको अपनी इच्छा के अनुसार मृत्यु प्राप्त होने का वरदान प्राप्त था, इसलिए भीष्म पितामह की मृत्यु मकर संक्रांति के दिन उनके इच्छा के मुताबिक ही हुआ था। दोस्तों आज के दिन हमारे लिए खिचड़ी और तिल के लड्डू खाना हमारे सेहत के लिए और हमारे लिए काफ़ी लाभकारी होता है। हमारे देश और समाज में इस त्यौहार को अलग-अलग तरीके से मनाते हैं। मकर संक्रांति के दिन ऐसा कौन से पांच कार्य करें जो हमारे लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। इस दिन सुबह आप जल्दी से सोकर उठे, भले ही रात में आप देरी से ही क्यों न सोए हो, अर्थात आपको सूर्योदय से पहले ही उठना चाहिए। इस दिन अगर आप कहीं तीर्थ स्थान पर गए हैं तो आप मौन अवस्था में ही स्नान करें। इस दिन खाद्य पदार्थ जैसे कुछ चावल, दाल, घी, हल्दी आदि दोस्तों एवं तिल के लड्डू आदि गरीब को दान करें। दोस्तों दान तभी करें जब आपके बजट हो या अपने बजट के मुताबिक ही दान करें और साथ ही ब्राह्मण को भी जरूर दान करें। आप अगर सक्षम है तो इस दिन गरीब को चादर और कंबल आदि दान जरूर करें और साथ ही हल्दी और घी का भी दान करें। इससे आपकी कार्य में जल्दी सफलता मिलेगी। तो दोस्तों यह शुभ पांच कार्य आपको करना ही चाहिए। दोस्तों इससे आपके घर माँ लक्ष्मी की वास होगी और दोस्तों आपकी कार्य में अच्छी सफलता मिलेगी। दोस्तों आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगे होंगे और यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हुआ होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहे। मिलते हैं ऐसे ही कुछ अन्य इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार।